हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम चैप्टर टेन ठोस आकारों का चित्रण प्रश्नावली 10.3 से क्वेश्चन नंबर फोर और फाइव सोल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, फर्स्ट पार्ट दिया गया प्रिज्म और बेलन किस प्रकार एक जैसे हैं। तो इसमें हमें ये पूछा गया है कि प्रिज्म और बेलन किस प्रकार से एक जैसे हैं। तो देखिए, ये है बेलन और ये है प्रिज्म। अब पूछा गया है प्रिज्म और बेलन किस प्रकार से एक जैसे हैं। तो देखिए, बेलन का आधार और ऊपरी सिरा दोनों कैसे हैं, वृत्ताकार हैं, ठीक है। तो अब देखिए, ये प्रिज्म बेलन कब बन जाएगा, जब प्रिज्म का भी आधार और ऊपरी सिरा दोनों ही कैसे हों, वृत्ताकार हो, तो प्रिज्म बेलन बन जाएगा। अब वो कब होगा, जब प्रिज्म के आधार की भुजाओं की संख्या अधिक से अधिक हो जाए। अब देखिए, ये जो प्रिज्म का आधार है वो इस तरह से है, ठीक है। तो देखिए, अभी इसके आधार की भुजाओं की संख्या कितनी है, एक दो तीन चार है। अब देखिए, मैंने इसके आधार की भुजाओं की संख्या बढ़ाकर छः और फिर आठ कर दी, तो ये जो इसका आधार है वो किस तरह से होता जा रहा है, देखिए ये वृत्ताकार बनता जा रहा है। इसी तरह जब मैं इसके आधार की भुजाओं की संख्या बढ़ाती जाऊँ, यानी अभी आठ है, आठ से अगर मैं दस कर दूँ फिर बारह कर दूँ, तो इस तरह से ये और वृत्ताकार होता जाएगा। इस तरह से बेलन की तरह वृत्ताकार होता जाएगा। तो जो इसका आधार है वो वृत्ताकार होगा, तो यानी जो इसका ऊपरी सिरा है वो भी वृत्ताकार होता जाएगा जब इसके आधार की भुजाओं की संख्या हम बढ़ाते जाएं। तो फर्स्ट पार्ट का आंसर है कि एक प्रिज्म एक बेलन तब हो जाता है जब उसके आधार की भुजाओं की संख्या अधिक से अधिक होती जाती है। सेकंड पार्ट देखिए, पिरामिड और शंकु किस प्रकार एक जैसे हैं। पूछा गया है कि पिरामिड और शंकु किस प्रकार एक जैसे हैं। तो देखिए, ये है पिरामिड और ये है शंकु। अब देखिए, पिरामिड का ऊपरी सिरा नुकीला है और शंकु का भी ऊपरी सिरा कैसा है, नुकीला है, पर इन दोनों के आधार जो है अलग-अलग है। देखिए, शंकु का आधार कैसा है, वृत्ताकार, पर पिरामिड का आधार वृत्ताकार नहीं है। तो ये पिरामिड शंकु कब बन जाएगा, जब पिरामिड का आधार भी कैसा हो, वृत्ताकार। और वो कब होगा, जब इस पिरामिड के आधार की भुजाओं की संख्या अधिक से अधिक होती जाए। देखिए, अभी पिरामिड के आधार की भुजाओं की संख्या कितनी है, एक दो तीन चार है। तो देखिए, मैंने इसके आधार की भुजाओं की संख्या बढ़ाकर छः, फिर छः से जब आठ कर दी, तो ये जो पिरामिड का आधार है ये देखिए वृत्ताकार होता जा रहा है। इसी तरह मैं इसकी संख्या और बढ़ाती जाऊं, इसकी भुजाओं की संख्या मैं दस कर दूं, फिर दस से बारह कर दूं, तो ये जो पिरामिड का आधार है वो इसी तरह से वृत्ताकार होता जाएगा। तो ये पिरामिड शंकु बन जाएगा जब इसके आधार की भुजाओं की संख्या अधिक से अधिक होती जाए। तो सेकंड पार्ट का आंसर है कि एक पिरामिड एक शंकु तब हो जाता है जब उसके आधार की भुजाओं की संख्या अधिक से अधिक होती जाती है। तो ये था क्वेश्चन नंबर फोर। अब क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, क्या एक वर्ग प्रिज्म और एक घन एक ही होते हैं?
तो पूछा गया है कि क्या वर्ग प्रिज्म और घन एक ही होते हैं? तो देखिए ये एक वर्ग प्रिज्म है। वर्ग प्रिज्म वह होता है जिसका आधार वर्ग हो। वर्ग में क्या होता है, चारों भुजाएँ बराबर होती है। तो यहाँ पर देखिए इसका जो ये आधार है ये वर्ग है, इसकी चारों भुजाएँ क्या हैं, बराबर हैं। तो यानी ये एक वर्ग प्रिज्म है और ये एक घन है। देखिए घन में लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई तीनों बराबर होती हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए इसकी जो लंबाई है वो ज़्यादा है, लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई यहाँ बराबर नहीं है, तो ये एक घनाभ है। तो नहीं, वर्ग प्रिज्म एक घनाभ भी हो सकता है। तो आंसर है नहीं, वर्ग प्रिज्म और घन एक नहीं होते हैं, यह एक घनाभ भी हो सकता है। वर्ग प्रिज्म जो है एक घनाभ भी हो सकता है। तो आज इस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर फोर और फाइव सोल्व करा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe. Thank you.